Episode 55 की शुरुआत निहात और मिल्की वे से होती है, जहां वो दुकान में आते हैं और Sanem दुकान से भाग जाती है ये बोलकर कि बाय, मैं नौकरी के लिए जा रही हूँ, बाय। फिर अयान भी वहाँ से चली जाती है। तो मिल्की वे कहती है, अरे मैं ये क्या सुन रही हूँ, क्या करूँ मैं इस लड़की का निहात, कहीं ये पागल तो नहीं हो गई है ना? वैसे तुम ही शॉप संभालो, मैं प्रेसिडेंट हूँ इसलिए मैं मोहल्ला संभालने जा रही हूँ। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। वो खुद से बात करते हुए कहता है, आइलिन आखिर करना क्या चाहती है? तो डेरन कहती है, क्या हुआ जान, आप ठीक तो है ना, मीटिंग स्टार्ट होने वाली है। तो जान कहता है, हाँ मैं ठीक हूँ, तुम जाओ। फिर सीन लायला पर शिफ्ट होता है। वो एक जैसे उस कॉन्ट्रैक्ट को देखती है, उसका मन उसे ये कॉन्ट्रैक्ट वापस देने के लिए मना कर रहा होता है। इतने में ही एमरे लायला को कॉन्ट्रैक्ट के लिए फ़ोन लगाता है तो लायला उसे कॉन्ट्रैक्ट देने से मना कर देती है। वो कहती है, मिस्टर एमरे, आप अपने भाई से बात नहीं कर सकते क्या? आप उन्हें सब बता दीजिए ना, आप ऐसे आदमी नहीं हैं जो पॉलिटिक्स खेले। मैं Sanem को धोखा नहीं दे सकती, वो मेरी बहन है और वैसे भी मैं ये एग्रीमेंट उसे नहीं दूंगी, आप फिक्र मत करिए। ऐसा कहकर लायला फ़ोन कट कर देती है और वो एग्रीमेंट अपने डेस्क में रख देती है। फिर वो मीटिंग के लिए चली जाती है। फिर सीन आइलिन पर शिफ्ट होता है। वो एमरे से कहती है, तुम तो बहुत बोल रहे थे कि वो पेपर्स ला देगी, अब क्या हुआ? हाँ? तो एमरे कहता है, आइलिन प्लीज़ चुप हो जाओ, वो मुझे सब बताने के लिए बोल रही है, वो मुझे सही रास्ता बता रही है, मैं भाई से बात करने जा रहा हूँ, तुम बीच में मत पड़ो आइलिन। ऐसा कहकर एमरे वहाँ से चला जाता है। फिर सीन मीटिंग में शिफ्ट होता है, जहाँ जान सबसे कहता है, देखो हमें एक बड़ी कैंपस स्पोर्ट कंपनी का ऑफर आया है, इनका एडवर्टाइजमेंट बजट भी बड़ा है, इसलिए हमें जी जान लगाकर ऐसी एड बनानी है कि हमारा ही सिलेक्शन हो। चलो शुरू करते हैं। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है, जहाँ प्रेसिडेंट के ऑफिस में सब उसका स्वागत करते हैं। फिर मिल्की वे कहती है, आप लोगों को अगर कोई भी प्रॉब्लम हुई तो मुझे ज़रूर बताना। फिर वो सबको घर भेज देती है, पर ज़बरदस्त घर नहीं जाता है। तो मिल्की वे कहती है, अरे मुजो क्या हुआ? तो मुजो कहता है, अरे सासू माँ मैं घर नहीं जा सकता, माँ ने मुझे घर से बेघर कर दिया है। तो मिल्की वे कहती है, क्या उसने तुम्हें मेरी मदद करने पर घर से निकाल दिया? तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, आज से तुम मेरे वाइस प्रेसिडेंट हो। तो मुजो कहता है, thank you aunty, thank you, आपका बहुत शुक्रिया, मैं मोहल्ले में फिर सर्वे करने जाता हूँ और सबसे उनकी प्रॉब्लम्स पूछता हूँ। ऐसा कहकर मुजो मोहल्ले में सर्वे करने चला जाता है। फिर सीन ऑफिस में शिफ्ट होता है, जहाँ फैब्री अपनी टीम के साथ आता है। तो डेरन उसे हाय वेलकम गुड मॉर्निंग करती है। तो फैब्री की पार्टनर कहती है, डेरन वो मुझे फाइनेंस डिपार्टमेंट से कुछ डॉक्यूमेंट चाहिए, इसलिए मैं लेकर आती हूँ। फिर सीन जान और फैब्री पर शिफ्ट होता है, जहाँ फैब्री जान से कहता है, आप मुझे दिखे नहीं मिस्टर जान कल पार्टी में? तो जान कहता है, हाँ वो मुझे काम था। तो फैब्री कहता है, Sanem भी दिखी नहीं। तो जान कहता है, हाँ Sanem को इल्ज़ाम लगाने वाले लोग पसंद नहीं है, इसलिए वो घर चली गई होगी। मैं जानता हूँ इन बातों को क्योंकि मैं उसका एक्सपीरियंस ही था। तो फैब्री कहता है, अच्छा वैसे मैं तो बस एक छोटा सा सरप्राइज देना चाहता था। तो जान कहता है, हाँ सरप्राइज और इल्ज़ाम में फ़र्क होता है, इतना भी नहीं पता है तुम्हें। तो फैब्री कहता है, I am sorry mister Jaan, गलती हो गई मुझसे, वैसे भी Sanem की खुशी मेरे लिए ज़्यादा मायने रखती है। तो जान कहता है, मिस्टर फैब्री आपने आप ये Sanem के लिए सोच रहे हैं ये तो अच्छी बात है, पर Sanem में इतनी दिलचस्पी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। तो फैब्री कहता है, तुमने तो उससे ब्रेकअप कर लिया है ना? तो जान कहता है, हाँ अभी अभी, फिर भी तुम उसके पीछे पड़ गए हो, ये बात मुझे बहुत ही इरिटेट कर रही है। तो फैब्री कहता है, अरे नहीं मैं उसके पीछे नहीं पड़ा हूँ। You know mister जान, ये उसका फैसला है कि वो किसके साथ डेट करेगी और किसके साथ नहीं, आप क्यों इसमें इंटरफेयर कर रहे हैं? जान कहता है, सही कहा तुमने, बाहर की दुनिया में ऐसा होता होगा, पर मैं बाकियों जैसा नहीं हूँ, इसलिए बचकर रहना मुझसे। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो ऑफिस में आती है फैब्रिक का गिफ्ट लेकर उसे वापस देने, तो ऑफिस के लोग उसे बड़े ही अजीब तरीके से देखते हैं। तो जेजे कहता है, वाह मेरी सुल्ताना तुम आ गई, इसे कहते हैं प्रोफेशनल। तो Sanem कहती है, हाँ मैं प्रोफेशनल हूँ और यही सब मैं ऑफिस के लोगों को सिखाने आई हूँ। मिस्टर फैब्री, वो रहा साला ठरकी बुढ़ा, देखो जेजे अब मैं क्या करती हूँ। ऐसा कहकर Sanem फैब्री के पास जाती है और उसे ड्रेस वापस कर देती है और ये सब ऑफिस के सारे लोग देखते हैं। तो फैब्री कहता है, पर Sanem ये क्यों वापस कर रही हो तुम? तो Sanem कहती है, मुझे मुझ पर इल्ज़ाम लगाने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो ये सब सुनकर जान बहुत ही खुश हो जाता है। तो फैब्री कहता है, मिस्टर जान ने भी यही कहा, तुम्हें ऐसे लोग पसंद नहीं है, ऑफ कोर्स वो तुम्हें काफ़ी करीब से जानते हैं, पर अब से मैं इस बात का ध्यान रखूँगा Sanem. तो Sanem कहती है, देखो फैब्री तुम्हें ध्यान रखना ही होगा क्योंकि मैं अब से ये टॉलरेट नहीं करूँगी। तो फैब्री कहता है, ओके Sanem, हमें एक दूसरे को और भी जानना चाहिए। तो Sanem कहती है, देखिए जितना बिजनेस को लेकर हमें एक दूसरे को जानना चाहिए था हम जानते हैं, प्लीज़ आगे से ऐसी कोई हरकत मत कीजिए। तो फैब्री कहता है, ठीक है I am sorry. तो Sanem कहती है, प्लीज़ आइंदा से प्रोफेशनल रहना मिस्टर फैब्री। फिर ये सब देखकर जान वहाँ से चला जाता है और फैब्री भी। फिर जे जे कहता है, वाह मेरी बहन, तुम बहुत ही प्रोफेशनल हो, तुमने तो सबकी बोलती बंद करवा दी। तो Sanem कहती है, जे जे एक और काम बाकी है अभी जो मुझे प्रोफेशनली करना है, मुझे रिज़ाइन देना है। तो जे जे कहता है, क्या रिज़ाइन? फिर Sanem जे जे को बिना जवाब दिए लायला के ऑफिस में चली जाती है रिज़ाइन लेटर टाइप करने, और उसे वहाँ वो पार्टनरशिप वाला डॉक्यूमेंट दिख जाता है। इतने में ही वहाँ लायला आ जाती है। तो Sanem कहती है, ये सब क्या है लायला, तुमने मेरे पेपर्स चुराए? तो लायला कहती है, तुम जैसा समझ रही हो वैसा नहीं है Sanem, आई कैन एक्सप्लेन. तो Sanem कहती है, तुम एमरे के लिए कुछ भी कर सकती हो लायला, तुमने मुझे धोखा दिया है। लायला तुम भी औरों जैसी ही हो, ये लो डॉक्यूमेंट्स दे देना उस लोमड़े को। ऐसा कहकर Sanem जान के ऑफिस में जाकर रेजिग्नेशन लेटर दे देती है। तो जान कहता है, तो तुम जाना चाहती हो, पर क्यों? तो Sanem कहती है, मैं एक ऐसे बॉस के साथ काम नहीं कर सकती जो मेरी बात सुने बगैर फैसला लेता है। तो जान कहता है, क्या हो जाता सुनकर, मैं तुम्हें समझ नहीं पा रहा हूँ। तो Sanem कहती है, आप कभी समझ नहीं पाएंगे मुझे। ऐसा कहकर Sanem वहाँ से चली जाती है। फिर सीन मूजो पर शिफ्ट होता है। वो गली में जाकर सबसे प्रॉब्लम पूछता है तो सबके सब उसके सिर पर प्रॉब्लम बताने नाचने लगते हैं। फिर सीन लायला पर शिफ्ट होता है। उसे ऐसा लगता है कि उसने Sanem को धोखा दिया, उसने भी वही किया जो एमरे ने जान के साथ किया, इसलिए वो जान के ऑफिस में जाकर उसे वो पार्टनरशिप वाले डॉक्यूमेंट्स बता देती है और कहती है, मिस्टर जान, Sanem उस दिन आपके घर ये डॉक्यूमेंट्स देने आई थी जो वो नहीं दे पाई थी क्योंकि वो इसे घर पर भूल गई थी, इसलिए प्लीज़ आप उसे माफ़ कर दीजिए। तो डॉक्यूमेंट्स देखकर जान कहता है, तो अच्छा, इस गेम में ये दोनों शुरू से मिले हुए थे और वो ये चाहता था कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। ऐसा कहकर जान एमरे से लड़ने चला जाता है। लाला उसे रोकने की कोशिश करती है पर वो नहीं रुकता है। फिर रात हो जाती है और सीन Sanem के घर पर शिफ्ट होता है, जहां मिल्की वे के पास खाना बनाने के लिए टाइम नहीं होता है, इसलिए Sanem और निहात पापा मिलकर खाना बनाते हैं। खाना तो बनता नहीं है पर पता नहीं कौन सी डिश बन जाती है। फिर खाना बनाने के चक्कर में Sanem और निहात पूरे किचन को कचरा कुंडी बना देते हैं। तो ये देखकर मिल्की वे बहुत ही तांडव करती है। फिर सीन आइलिन और एमरे पर शिफ्ट होता है, जहां एमरे का ज़मीर जाग जाता है और वो आइलिन से कहता है, बस इट्स ओवर। ऐसा कहकर वो घर के बाहर निकल जाता है, पर वो जैसे ही अपनी कार लेने जाता है उसे वहाँ जान दिखता है। जान एमरे से कहता है, लोमड़े रुक जा जरा, कहाँ भाग रहा है? तो ये है तेरी सच्चाई, तू इस साइको औरत के साथ मिलकर मुझे और डैड को धोखा दे रहा था। तो एमरे कहता है, भाई प्लीज़ एक बार मेरी बात सुन लो। तो जान कहता है, मुझे कुछ नहीं सुनना, आज से तू मेरे लिए मर गया। ऐसा कहकर जान वहाँ से चला जाता है। फिर सीन लायला पर शिफ्ट होता है। वो Sanem से माफ़ी मांगती है और कहती है, Sanem मैंने मिस्टर जान को सब बता दिया, मैंने वो डॉक्यूमेंट्स उन्हें दे दिए, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। ऐसा कहकर लायला Sanem को कैंडी देती है तो Sanem उस कैंडी को लेकर बाहर चली जाती है। फिर सीन एमरे और आइलिन पर शिफ्ट होता है, जहां आइलिन लायला को लेकर एमरे को भड़काती है। फिर सीन मोजो पर शिफ्ट होता है। वो अपने घर में घुसने की कोशिश करता है तो आयसुन उसे उसके सामान के साथ घर से हकाल देती है, ये कहकर कि तुम्हारे जैसा दल बदलू बेटा मुझे नहीं चाहिए, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो बीच पर जाती है और बहुत रोती है। रोते रोते उसे भूख भी लग जाती है, इसलिए वो लायला की दी हुई चॉकलेट भी खा जाती है। इतने में ही जान वहाँ पहुँच जाता है। वो Sanem को दूर से रोते हुए देखता है, इसीलिए वो डिवाइडर पर बैठ जाता है। Sanem को रोते हुए देख उसे भी बहुत चोट पहुँचती है, वो भी रोने लगता है, पर फिर भी वो उसके पास नहीं जाता है और फिर थोड़ी देर बाद वो घर चला जाता है। फिर सीन मोजो पर शिफ्ट होता है। वो ओस्मान और अयान से कहता है, अरे दोस्तों मेरी माँ ने मुझे घर से निकाल दिया रे, तो आपसे मैं तुम लोगों के साथ यहीं पर रहूँगा तुम्हारे घर में। अयान तुम मेरे लिए रूम साफ कर दोगी प्लीज़। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है। वो रात में सबकी प्रॉब्लम्स पड़ती है। कोई बोलता है मुझे मेरी पड़ोसन को पटाना है, कैसे पटाऊँ? तो कोई बोलता है मैं अपने घर के सामने बीच लाना चाहता हूँ, क्या करूँ बताओ। तो मिल्की वे कहती है, अरे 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 ये कैसे प्रॉब्लम्स पूछ रखे हैं, इनका कोई कैसे जवाब दे सकता है, मुझे अब सो जाना चाहिए। तो अब आगे क्या होगा, क्या जान Sanem को माफ़ कर देगा? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।